हेलो फ्रेंड्स गुज्जाद बोर्ट, CBSC बोर्ट, क्लास 10 एनिमल का जो लेसन है उसकी कॉश्चन आंसर के हम डिस्कॉसन करेगे इस वीडियो में हम इसकी डिस्कॉसन करेगे उससे पहले मैं आपको बता दो कि इस चैनल पे मैंने क्लास 10 के साइंस के सभी चिप्टर के इस यूश ministre निम्त पर फ्रकाल्ट, यू अझिका जस बमागी क्लास 10 को कि वीडियो में आप्रिख। इसमें जो पत्ते है खांस के पत्ते हो हमें बता रहे है कि अनिमल जो है इनसानों सो भी अच्छी है बिंग एज आर काम क्योंकि वो शांत है, सटिस्पाइड है, संतोसी है तो पाइट फिल्स देट हुमन बिंग है वो तो कब से जो लाइब का सही मतलब होता है बूल चुका है, वो तो मशिन की तरह काम करने लगे है, वो मेकनिक हो चुके है अनिमल स्टेल एंचोई तो नेचर लाइब, अभी भी नेचर लाइफ एंचोई कर रहे है और इन दे लेप आप नेचर लग प्रकृति की गौद में अभी भी रहते है यहां पे टर्ण सब्द का यूस करने का मतलब यह है को उसको यूमन सोसाइटी जो प्वाइट को है वो छोड़नी है और उसको अनिमल के साथ रहना है नेक्स्ट कोशन है मैंशन त्री तिंग्स देट यूमन बिंग डू एन अनिमल दोंट तिन चीज़ बताओ जो यहां पर करते है और अनिमल नहीं करते है यूमन बिंग डिपेंड अनिमल नहीं करते है यूमन बहुत है और शांत और सेल्फ डिपेंड़न वालब खोदी अपना खाना ढूंड लेते हैं कई से गुजारा कर लेगे यूमन कमेट सिंस एंड लाइ अवेक एट नाइट विपिंग फॉर एदम यूमन जो पाप करते हैं चुट बोलते हैं और रात को इसके लिए रहते हैं बट एनिमल रहते हैं नहीं है क्योंकि वो पाप नहीं करते हैं दूसरा हुमन बिंग आर क्रेजी अबाट ओविंग मट्रियल सिंग्स हुमन बिंग जो है वो क्रेजी है क्योंकि उसको प्रत्वी पे है वो मट्रियल धुनते रहते हैं माला कि उसको कुछ ना को चाहिए जबकि अनिमल है और नोट डिसेश्पाइब डिसार टू अउन तिक्स एनिमल को ऐसा कोई असंतोस नहीं है कि जिससे कुछ नहीं मिला या मिला वो कभी ऐसी आश्रा नहीं रखते है कि उसके बाद खुद की कोई ऐसी चीजे हो तो यह सब चीजे उसमें डिफरेंस में आई आई जो लुक्त नहीं है कि यहां पर जो हूँभाद के पाई। उसको रिस्पेक्ट देते है और यह देनी चाहिए इसकी डिसकर समय पर नहीं है तो यहाँ पर एनिमल जो पॉइंट है उसमें पॉइंट में एक्स्पेंट करते है कि एनिमल तो ऐसे थे कि एक किसी के टो आपको ठीकाद नहीं था यातो कोई ज्यादे है अनिमाल के लिए सब में टारो आपकें हे अनियू ने लिए और वो इतों, इसमिछ नियुकिन न हनीट है जिसलिए किसी को किसी के नीचे जुखना नहीं पढ़ रहा था जिसलिए human जुखते है they also don't go down to those who lived thousand thousand of the year ago वो कभी उनके सामने भी नहीं जुखे जो हजारों साल पहले थे जिंदा थे they have not made any division in their society animal ने कभी अपने society में division separation नहीं किया या तो कभी पटवारा नहीं किया so they live happily unlike man वो भी खुशी रहते लेकिन इंसानों की बात करतो who has met the division and gives importance to few so their unhappiness इंसानों ने सभी को बात दिया पटवारा कर दिया और किसी किसी को बहुत ज़्यादा इंपोर्टन दिया इसलिए महाँ पे unhappiness है what are the tokens that poet says he may have dropped long ago and which the animals have kept for him discuss this in class token का मतलब से पोईटा यहाँ पर क्या बताना चाहते जो उसने बहुत साल पहले drop कर दिया था और कौन सा animal उसके पास अभी भी है उसकी discuss करनी है human beings are proud to have an intellect which makes them superior to all life forms human being proud feel करती है क्योंकि वो अभी सभी life के अंदर सभी के torch position पे superior है but what they have achieved is material things man यहाँ पर यह बात है कि human ने क्या हासिल के उपर रहे के भी यह man यहाँ पर बात हो रही है and not a real virtues उसकी कोई गुणों जो सही में जो गुण है उसकी बात नहीं हो रही the poet wolf with man has studied animal and has found that humans somewhere dropped their virtues poet wolfman यहाँ पर यहाँ पर यह study करते है animal के बारे में और बताते है कि human ने तो पहले से अपना virtues उनने गुण जो है खो दिये थे it seems to be animals pick up with the virtues अभी उनको ऐसा लगता है कि animal है उसने अभी गुण रखे हुए है अभी वह लाइप जही रहे एनिमल तो इंसन तो मशीन बन चुके है उनको जो है प्रकृति की गौद से निकल चुके है लेकिन अभी भी अनिमल जो है वह प्रकृति की गौद में जिन्दा है अभी भी शान दिखे देखे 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 लिए उसकी लाइप स्टेल में वह अपना गुजारा खुद कर सकते है यह फिल्स की टू गैट देख देख और उनको ऐसा लगता है कि वह अभी यह जो एनिमल जीते है प्राणी है उनसे कैसे लाइप जीनिये उसकना चाहिए वाइड दस देख पॉइट लाइक अनिमल पॉइट है जो है बहुत ही सालों से बहुत सालों से अनिमल के उपर स्टड़ी कर देखे थे दस द्रण अब वह शुचाएटी अब वह इंसानों की आदग का साथ ना चाहते है उसको छोड़ना जाते है एन भी इनमल श्यूचा हो स्टड़ सप्रिशन एसा क्योंकि उनको अनिमल जो सांत लगते है वह वाक्रती के गोद में रहना चाहते है He also feels that humans have a larger meaning of life उनको ऐसा होता है कि इंसान उने तो अपनी जो लाइब का मिनिंग है ना वो ही खोद दिया है Since a long time he needs to learn it from the animals इसलिए वो बहुत सालों से इंसान और उनको सिखना चाहिए और निट्स तू लाइब इट फ्रम अनिमल अनिमल से बात सिखनी चाहिए कि कैसे लाइब जीनी है Now next question है Explain the satisfaction that animals have and humans don't आप satisfaction की बारे में समझाओ जो अनिमल के बास है लेकिन इंसानों के बास नहीं है Animals are satisfied with their lives while humans complain about their lives Animals हमेशा उसकी लाइब से संतोस दिखाए देते हैं जबकि human है उपने life के बारे में complain करते हैं Animals sleep well at night as they don't have a trip for their sin Animals हमेशा सांते से सो जाते हैं और अपने कभी काम के लिए जो काम हाते उससे कभी रोते नहीं क्योंकि वो कभी पाप नहीं करते They are innocent while humans have to whip for their sins वो शांत रहते हैं लकि यह human being जो है वो इनोसेंट नहीं है वो तो कैसे वो अपने के पाप के लिए रहते हैं The greed of the owing worldly things is absent खुद की दुनिया में होने के बावजूद भी वो उनको जो यहां पर दुख दिखाई देता है और खुशी नजर नहीं आती है इन एनिमल है बट इस पाउन इन दे हुमन जो खुशी है वो अनिमल के लाइब में दिखाई दे रही है लेकिन इनसानों के लाइब में दिखाई नहीं दे रही है अनिमल है वह वर्चूज और इसके अभी भी अनिमल को तो अभी भी अपने गुण नजर आते है which were once found in human जो पहले human में भी दिखाई दे जेते थे इंसान भी जिन्दा थे इंसान भी अपनी लाइब जीते थे लेकिन नोट लोगर थे पर ये गुण वोग हो चुके है what makes the poet sick? कौशी बात ऐसी है जो poet उसके लिए सिख करते है मेल अभी उसको दुख देती है the poet wildman in his poem animals tells us that he feels sick and upset because on one hand man commit sins and on the other he still talk about his duty to God इस मेल का poet जो वो दुखी है और upset भी है क्योंकि वो एक हाथ से बात करे तो इंसान जो है वो पने पापों के बारे में commitment करते है और और उसकी duty है उसके बारे में बहुए से बात करते है अपने कामों जो उसने की है उसमें कर्म के बारे में बहुए बात करते this means that they don't stop sinning और इसका मतले ही होता है कि अभी वो पाप करना बंद नहीं कर रहे है और तो भी क्रिटिसाइज करते हैं कि हम भगवान से प्रात्ना करते हैं तो यह थे आपके कॉशन आंसर दोस्तों इस लेसन के कैसा लगा उसका रिवीव देना तो नेक्स लेसन आएगे ता आप उसके कॉशन आंसर की डिसकेसन हम करेगे यह रिवीजन के फाम में आपको बहुत काम लगेगा ठीक है ओके थेंक यू बहुत और बाई